तो चलो आज बनाते हैं बहुत ही टेस्टी हेल्दी तरीके से khasta Kachori recipe. आप देख सकते हैं कचौड़ी मेरी बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनी है। आप यकीन नहीं करेंगे ये gehun ke Aate से बनी है और है ना बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और खस्ता। और स्टफिंग भी देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी स्टफिंग हुई है। तो चलो इसे बनाते हैं। यहाँ पे मैंने गेहूं का आटा लिया है। गेहूं का आटा मैंने कम से कम 200 ग्राम लिया है। आप अपने हिसाब से कितना भी ले सकते हैं, जिस हिसाब से आप कचौड़ी बनाएं। और उसके बाद यहाँ पे मैंने एक चम्मच, बड़े चम्मच से एक चम्मच, छोटे चम्मच से दो चम्मच अजवाइन लिया है। उसे अच्छे से हाथों से क्रश करके इसमें डाल देंगे और साथ ही डाल देंगे नमक। नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट डालेंगे। और फिर इसमें डाल देंगे थोड़ा सा घी। घी यहाँ पे मैंने चार पाँच चम्मच डाला है। मैंने अभी चार चम्मच डाला है और बाद में भी मैंने एक दो चम्मच इसमें और ऐड किया था। यहाँ पे मेरा छोटा चम्मच है, छोटे चम्मच से मैंने इसमें घी ऐड किया है। कम से कम छः चम्मच मैंने इसमें घी डाला है। और उसके बाद इसे अच्छे से मसलते हुए इसका, इसमें बहुत ही अच्छा सा मोइन बना लेना है हमें। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा इसमें मोइन आ गया है और मुट्ठी बनाने पे आटे की बहुत ही अच्छी सी मुट्ठी बन जा रही है। यहाँ पे हम तेल का यूज़ नहीं करेंगे, हमें कचौड़ी को बहुत ही अच्छी खस्ते, खस्ता और क्रिस्पी बनाना है। अगर हम इसमें तेल का यूज़ करेंगे, इसमें कड़क जो कचौड़ी होंगी हमारी खस्ता नहीं बनेंगी, काफ़ी ज़्यादा कड़क बन जाती हैं। इसीलिए हम इसमें देसी घी का यूज़ करेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए ना आटे को गूँथ लेना है। आटे को हमें बहुत ही अच्छा यहाँ पे बहुत ही लचीला और नरम यहाँ पे आटा हमें गूँथ के रेडी करना है। आप देख सकते हैं आटे को मैंने बहुत ही अच्छे से मसल के गूँथ लिया है और आटे में बहुत ही अच्छे से लचक आ चुकी है। अब इसे रेस्ट के लिए रख देंगे। यहाँ पे मैंने पूरी रात भर मूंग की दाल को भिगा के रखा था और अभी इसे अच्छे से धोने के बाद एक स्टीनर में इसका पानी निथारने के लिए रख दिया है। जब तक मूंग की दाल का पानी निथर रहा है हम मसाले रेडी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने चार चम्मच धनिया लिए है, दो चम्मच सौंफ लिया है और डेढ़ चम्मच जीरा लिया है। सभी को मोटा दरदरा पीस लेंगे। मसालों को हम पतला नहीं बनाएंगे, खाली दरदरा हम इन्हें पीस लेंगे, जिससे हमारे कचौड़ी का फ्लेवर और टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अब उसी मिक्सी जार में मैंने डाल दिया है मूंग की दाल को। मूंग की दाल का पानी हमारा बहुत ही अच्छे से निथर चुका था, इसमें पानी नहीं रखना है हमें। और मिक्सी को चलाते हुए, बंद करते हुए हमें इसे रोक रोक के चलाते हुए हमें मूंग दाल को पीस लेना है। बारीक नहीं बनाना है इसे, दरदरा ही पीसना है, मतलब दो चार बार चला के बंद करना है। मूंग दाल हमारी पीस चुकी है और अब हम मसाले रेडी कर लेते हैं। कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल डाल दिया है और जो मसाले पीसे थे ना उसे डाल देना है। उन्हें अच्छे से चलाने के बाद इसमें डाल देना है मूंग की दाल जो हमने पीस के रखी थी। अब इसे बहुत ही अच्छे से हमें भूनना है जब तक इसका अच्छे से मॉइस्चर निकल ना जाए।
थोड़ा यहाँ पे हमें थोड़ा सा टाइम लगता है, चार से पाँच मिनट का टाइम हमें इसे भुनने में लग जाएगा। और जब ये भुनने लग जाए ना, उसके बाद इसमें डाल देना है मसाले। मसालों में मैंने हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, यही बेसिक मसाले मैंने इसमें यूज़ किए हैं। और साथ ही डाल देंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा काला नमक। काला नमक से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें। और उसके बाद इसमें डाल देंगे बारीक कटे हुए हरी मिर्च। मैंने इसमें से थोड़ा सा मसाले निकाल लिए थे क्योंकि मेरे बच्चे मिर्च नहीं खाते हैं और उसके बाद इसमें मिर्च डाल दिया था। अगर आप बच्चों के लिए रख रहे हैं तो मसाले पहले निकाल लें और उसके बाद ही इसमें मिर्च डालें, नहीं तो आप मिर्च को पहले भी डाल सकते हैं। और उसके बाद मैंने आटे को, आटे की छोटी सी लोई ले ली है और मसाला हमारा ठंडा हो चुका था। उसके बाद इसे अच्छे से स्टफिंग कर लेंगे। बहुत बार होता है ना कि हम जैसे आलू आलू के होते हैं छोटे छोटे बॉल बना के स्टफिंग करते हैं। मूंग की दाल हमारी खसखसी बनी है, मतलब इसका आ, इसकी मुट्ठी नहीं बन रही थी, इसलिए मैंने इसको अच्छे से स्टफिंग कर लिया है और बीच में से दबाते हुए पूरे में फैला लिया है। अंगुली की, की हेल्प से ही हमें कचौड़ियों को फैलाया है बहुत ही अच्छे से। कोई बेलन से हमें इसे बेलना नहीं है, खाली हाथों से ही इसे अच्छे से चपटा कर लेना है। पहले बीच से दबाते हुए इसे चपटा करना है, फिर किनारों से करना है। और इन्हें मैंने डाल दिया है तेल में। तेल हमारा ज़्यादा गर्म नहीं था, हल्का सा ही गर्म था और एकदम लो फ्लेम में हम इन्हें अच्छे से सेक लेंगे। थोड़ी देर सेकने के बाद आप देख सकते हैं कचौड़ी मेरे ऊपर आ चुकी है और फूलने लग गई हैं। स्टार्टिंग में जब हम इन्हें डालेंगे तो हम इन्हें बिल्कुल भी नहीं छेड़ेंगे और इन्हें ऐसी एकदम लो फ्लेम में सेकने देंगे। और उसके बाद इन्हें पलटते हुए दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक सेक लेंगे। आप देख सकते हैं कचौड़ी मेरी बहुत ही अच्छे से सेक चुकी है और सारी की सारी कचौड़ियाँ बहुत ही अच्छे से फूल चुकी हैं और कोई भी कचौड़ी हमारी फटी नहीं है। बहुत ही अच्छी कचौड़ी हमारी बनके रेडी हो चुकी है। और आप देख सकते हैं इन्होंने ऑयल भी ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं किया है। जैसे ही मैंने इन्हें छन्नी में निकाला तो एकदम ड्राई ड्राई ये हो चुकी हैं और बिल्कुल भी इन्होंने ज़्यादा ऑयल भी एब्जॉर्ब नहीं किया है। और इन्हें मैं निकाल लेती हूँ। बाकी और कचौड़ियों को भी मैंने इसी तरह से फ्राई कर लिया था। गैस को थोड़ी देर बंद करके रखा था और उसके बाद जब ऑयल थोड़ा सा ठंडा हो गया था ना, बाकी दूसरी कचौड़ियों को मैंने इसमें डाल दिया था और सारी कचौड़ियाँ हमारी बन के रेडी हो चुकी हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, क्रिस्पी, खस्ता ही हमारी बन के रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं इनमें स्टफिंग भी बहुत ही अच्छा हुआ, स्टफ़ मतलब मसालों का जो स्टफिंग है ना, बहुत ही अच्छा आया हुआ है। मतलब एक ही जगह पे नहीं है, पूरे किनारे तक इसमें अच्छे से फैला हुआ है। और मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हुए हैं।
ये देखिए बहुत ही ज़्यादा, सॉरी मैं इसका साउंड आपको सुना नहीं पाई। वैसे आटे की कचौड़ी है, ज़्यादा कड़क तो नहीं बनी थी, मगर इसकी आवाज़ आ रही थी कड़क और ये बहुत ही ज़्यादा खस्ता हमारी बन के रेडी हुई थी। और आप देख सकते हैं इसमें स्टफिंग भी बहुत ही अच्छा हुआ है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पर नए हैं ना तो चैनल को पक्के से सब्सक्राइब कर लें। और साथ ही इसके साथ मैंने बनाया है हरी चटनी, पुदीने धनिया की चटनी बनाई है। प्लीज़ वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।